ओम शान्ति आत्माओं को, तो आपके बुद्धी में वो सारे points रिवाइस कर सकते हो फिर सदा मन जीत जगद जीत के निश्य और नश्य में रहने वाली इस point पर रिवाइस कर सकते हो कि बाबनी कैसे मन जीत जगद जीत की point समझाए फिर हर गोन, हर शक्ति और ज्ञान के अनुभवी आत्म है, इस पे बाबा ने कौन से पॉइंट समझाए, फिर सदा बाब को साथ रखने वाले कमबाइन स्वरूप आत्म है, इस पॉइंट पर बाबा ने क्या समझाया था, तो सदा स्रेष्ट भागे की लकीर को सहज स्रेष्ट बनाने वाले, तो माना इस पे बाबा ने मुरली में, डिटेल में क्या समझाया है, तो ये है सार स्वरूप, वो है डिटेल, वो है विस्तार, पर वो विस्तार को दुबारा जाके पढ़ना नहीं है, हमने पढ़ लिया है, उसको बुद्धी में रिवाइस करके देखे, कि हमारी बुद्धी में कितना बैठा है, फिर उस याद प्यार को फिर से रिवाइस करे, तो ये बहुत सहज माद्यम से आपको अव्यक्त महावाक्या याद हो सकते हैं, तो कहीं कहते हैं ना कि हमको मुर्ली याद नहीं होती, तो उसका बहुत सहज सादने, जैसे साकार मुर्ली में धारना के लिए मुख्य सार होते हैं, उन पॉइंट्स को रिवाइस करके आप साकार मुर्ली में बावा ने क्या कहा, उनको रिवाइस कर सकते हो, तो अवयक्त महावाक्यों में क्या कर सकते हो तो यह याद प्यार है इसको पढ़के अंदर बुद्धी में रिवाइस कर सकते हो कि बाबा ने क्या कहा इस पॉइंट को डिटेल में बाबा ने कैसे समझाया तो वो रिवाइस करेंगे तो आपकी बुद्धी में सारे तो यह बहुत सहज विदी है मुरली को याद रखने की और उसको ग्रहन करने की ओम शांति